Hello everyone, welcome to the 75th chapter of 1000 vocabulary from the Hindu. अगर आपको इसके पहले vocabulary के वीडियोस देखने हैं तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला वर्ड है कमेमोरेटिव। डेफिनेशन है acting as a memorial of an event और पर्सन। इस कॉइन को देखिए आप, इस पे लिखा गया है सौ रुपए और पीछे लिखा गया है अटल बिहारी वाजपेयी का नाम। ये देखिए, this is a commemorative coin. We are celebrating his birthday, या फिर जैसे सोचिए उनको 80 साल हो गया, या फिर कोई एक, ये देखिए यूसेज में देखिए सेवेंटीथ इंडिपेंडेंस डे में एक पोस्टेज स्टैंप बनाया गया। Minister of state Manoj Sinha today released a commemorative postage stamp on tourism in India on the occasion of 70th Independence Day. 70th Independence Day के अवसर पर एक पोस्टेज स्टैंप तैयार किया गया, किसके द्वारा? Minister of the state Manoj Sinha के द्वारा। जो क्या दर्शाएगा? जो दर्शाएगा कि ये सेवेंटियथ इंडिपेंडेंस डे पे बनाया गया है ये stamp, postage stamp. So it is a commemorative postage stamp. अगला वर्ड है डिजास्टर। डेफिनेशन है a sudden accident और a natural catastrophe that causes great damage और loss of life. This is a typhoon, या फिर हम इसको क्या कह सकते हैं, साइक्लोन भी कहते हैं। ठीक है, साइक्लोन या फिर टाइफून जब आता है, जब सुनामी भी आता है, तो बहुत सारी जानें जाती हैं। ठीक है, ये देखिए फ्लड, बाढ़ जो आ गई थी यूएस में, लुइजियाना में, एक डिजास्टर डिक्लेरेशन कर दिया गया था। किसके द्वारा? यूएस प्रेसिडेंट बराक ओबामा के द्वारा। जो तहस नहस कर देता है कोई प्राकृतिक दुर्घटना, ठीक है, हम उसको डिजास्टर बोलते हैं। कोई एक एटम बम भी जैसे गिरा था हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर, हम उसको भी डिजास्टर ही कहेंगे। अगला वर्ड है रैवेज। ये डिजास्टर के बाद का सिनारियो है। जब टाइफून आता है, ये देखिए जो हरिकेन या फिर टाइफून या फिर साइक्लोन जिसको बोलते हैं, जब वो आता है तो वो तहस नहस कर देता है सारी चीजों को, तो उसी को हम रैवेज कहेंगे।
अगला वर्ड है स्वेल। डेफिनेशन है बिकम और make greater in intensity, number, amount और वॉल्यूम। आपका सैलरी था फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ, उसको इस साल कर दिया गया fifty five thousand per month. Your salary became swell. या फिर ये देखिए, लहरें जब आती है, जब वो बड़ी होती जाती है, हम उसको स्वेल कहेंगे। जैसे हम एक बलून को फुलाते हैं, ये देखिए, जैसे हम बलून को फुलाते हैं, so we are swelling the balloon. आपका जब पैर में या फिर हाथ पैर में कुछ चोट लग जाता है तो वो जगह, वो मांसपेशी फूल जाती है, हम उसको भी स्वेल कहेंगे। Swelling, that is called swelling. अगला वर्ड है इंटरिम। डेफिनेशन है द इंटरवीनिंग टाइम। आप स्कूल जाते हैं तो पहले के चार पीरियड्स, फिर एक break, then again four periods, this break is interim. ठीक है, ये देखिए, this is a domino play और ये बीच में अटक रहा है थोड़े टाइम के लिए, दैट इज इंटरिम। अगला वर्ड है कर्टेन। डेफिनेशन है स्क्रीन ऑफ हैवी क्लॉथ और other material that can be raised और lowered at the front of a stage. Stage के सामने ऐसे जो कपड़े बिछाए जाते हैं, कपड़े लटकाए जाते हैं, उसको हम कर्टेन कहेंगे। अगला वर्ड है बोस्ट। डेफिनेशन है talk with excessive pride and self satisfaction about one's achievement, possessions और एबिलिटीज। इस बंदे को देखिए, ये अपने आप को बढ़ा चढ़ा के बोल रहा है। जैसे ये बोलेगा मैंने एक रोल्स रॉयस खरीदी, तो वो क्या, वो बढ़ाई कर रहा है अपने कार खरीदने की, दैट इज बोस्ट। अगला वर्ड है इंटरसेप्ट। डेफिनेशन है obstruct someone और something so as to prevent them from continuing to a destination. सोचिए, this is the point, okay, where the thieves have started their escape. यहाँ इस पॉइंट से चोर लोग अपना एस्केप प्लान कर रहे थे या फिर एस्केप इन्होंने स्टार्ट किया। ये पॉइंट है जहां से पुलिस ने उनको पकड़ने की शुरुआत की। तो ये जो पॉइंट है, ये जो जहां उसको पकड़ लेंगे, जहां उन लोग को पकड़ लेंगे, दैट इज इंटरसेप्ट। इसका मतलब है रास्ता रोक देना।
अगला वर्ड है पेव। डेफिनेशन है cover a piece of ground with flat stones और ब्रिक्स या फिर lay paving over. This is pave, ठीक है, जो हम ब्रिक्स बिछा के रास्ते के ऊपर एक तरह का फुटपाथ बना देते हैं, एक तरह का फ्लोर बना देते हैं, दैट इज पेव। अगला वर्ड है फिजिबिलिटी। डेफिनेशन है द स्टेट और डिग्री ऑफ बीइंग इजीली और कन्वीनियंटली डन। आपको कोई काम देता है 30 दिनों के लिए, जो काम आप कर सकते हैं 10 दिन में, सो दिस वर्क इज फीजिबल, ठीक है, उसके फीजिबल होने की कैपेबिलिटी को हम फीजिबिलिटी कहते हैं। ये देखिए यूसेज में देखिए, the feasibility of screening athletes for cardiac disease, मतलब एथलीट्स लोगों को जो भी स्पोर्ट्स में है उन लोगों का जो कार्डियक डिजीज होता है वो जानने की कैपेबिलिटी को हम फिजिबिलिटी कहेंगे। Hope you are able to learn something in this video. आपके साथ अगले वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय।